दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर एक मैं वापस से, हालांकि मैं इस जो mutual fund है इसकी इन डेप्थ एनालिसिस ऑलरेडी कर चुका हूँ, फिर भी मैं आज बात करने की कोशिश करूँगा आपके सामने, क्योंकि बहुत सारे जो लोग हैं उनको अभी भी कुछ डाउट हैं इस फंड से रिलेटेड। मैं आपके सामने बताना चाहूँगा कि मैंने Direct Plan को यहाँ पे सेलेक्ट किया है। मैं हमेशा Direct Plan के सब्जेक्ट में ही आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि Regular Plan अगर आप कोशिश करते हैं तो अवॉइड करना चाहिए डेफिनेटली, because कि जो Direct Plan है वहाँ पर आपका बहुत सारा कमीशन बच जाता है इनडायरेक्ट तरीके से। तो Direct Plan को आप सेलेक्ट करें। मैंने मिड कैप कैटेगरी को आपके सामने चुना हुआ है, तो मिड कैप को भी आप सेलेक्ट किया करें। और मैं लार्ज कैप हो गया, ब्लू चिप हो गया, यार वहाँ पर जाना मैं पसंद नहीं करता एक्चुअली, और जाना भी नहीं चाहिए यार लोगों को। आप ऐसे समझो ना यार, डायरेक्ट कौन सा आप डायरेक्ट स्मॉल कैप कैटेगरी मान लो, तो स्मॉल कैप में क्या होता है, छोटे छोटे शेयर्स होते हैं, तो वहाँ invest करने से इनडायरेक्ट तो सेलेक्ट, डायरेक्ट तो सेलेक्ट करते नहीं हो आप, आप कहीं ना कहीं एक mutual fund तरीके से आए हो, तो रिस्क वैसे भी आप उठा के कम कर लेते हो। लार्ज कैप में और जाके अपना रिस्क क्यों कम करना यार, थोड़ा सा तो रिस्क लेना चाहिए एटलीस्ट यार हमेशा। इसीलिए मैं कहता हूँ दो स्मॉल कैप चुन लो, एक मिड कैप चुन लो। अगर आपकी सैलरी पचास हज़ार रुपये से ऊपर है तो दो फंड और चुन लो, जिससे आपको लाखों का टैक्स भी बचता है और कहीं ना कहीं आपको एक स्टेबल रिटर्न भी मिल जाता है। अब दो कौन कौन से हो गए, अब देखो दो, एक टैक्स सेवर पकड़ लो, एक पेंशन फंड पकड़ लो, सारा काम हो गया यहाँ से। PGIM India mid cap opportunity fund direct plan growth की मैं यहाँ से चर्चा कर रहा था आपके सामने। एनएवी की बात करेंगे अड़तालीस रुपये का है, जो कि बहुत सस्ता है। और अगर मैं मैक्सिमम रिटर्न की बात करूँ तो अट्ठारह परसेंट के मिड कैप कैटेगरी में अट्ठारह परसेंट जितना रिटर्न बहुत बड़ी बात होती है मेरे मित्रों। पाँच साल की बात करेंगे सत्रह परसेंट के हिसाब से बहुत बड़ी बात है। एक हज़ार रुपये की सिंपल अगर आप एस I P करते हो, अगर आपकी सैलरी एटलीस्ट दस हज़ार रुपये भी है तो भी मेरा मानना है एक हज़ार रुपये बचा सकते हो, तैंतीस रुपये यार पर डे बचा ही सकते हो यार, है ना। तो उसमें सोच के देखो एक हज़ार रुपये अठारह परसेंट के सी ए जी आर के हिसाब से अगर आपने बीस से पच्चीस साल या पच्चीस से तीस साल दे दिए तो डेफिनेटली आप सत्तर से अस्सी लाख रुपए जितना इतना बड़ा कॉर्पस इकट्ठा कर सकते हो, एक अच्छी वेल्थ क्रिएट कर सकते हो। और मैं तीन साल की बात करूंगा तो बत्तीस परसेंट के सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न आ रहा है। एक साल में थोड़ा सा नेगेटिव है क्योंकि बहुत सारी हौच पौच चला है, रसिया यूक्रेन का वॉर भी चला जिसकी वजह से ये रिटर्न नीचे आते हुए देखने को मिल रहा है, पर फिर भी लॉन्ग टर्म में अच्छा है। इसीलिए मैं कहना चाहूँगा मेरे मित्र आपसे कि जब भी कोई भी खिलाड़ी अगर अच्छा नहीं खेल रहा है कोई दिक्कत नहीं है, पर वो खिलाड़ी अगर सारे ओवर अपने खेल के जाए तो डेफिनेटली एक बड़ा स्कोर खड़ा कर सकता है। इसी से रिलेटेड मैं आपसे कहना चाहूँगा मेरे मित्र, यहाँ पर एक हज़ार सब्सक्राइबर का यहाँ पर एक टारगेट चल रहा है। मेरा मानना है एक छोटा सा आपका एक इनपुट इस CKD stock group को, जो कि आपके मेहनत से एक हज़ार के ऊपर धीरे धीरे एक एक सब्सक्राइबर करके ऊपर जा रहा है, तो आप भी इस दीवार को तोड़ने में हेल्प करें, एक काउंटडाउन स्टार्ट करें ताकि मेरा यही वीडियो एक हज़ार सब्सक्राइबर को फाइनली पार कर जाए। ये केवल आपके एक सब्सक्राइब बटन पर टिक करके पॉसिबल हो पाएगा। मेरा मानना है आप चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे काफ़ी मोटिवेशन भी मिलता है और आपके लिए अच्छा कंटेंट लाने का एक मज़ा आता है यार दोस्तों आपके साथ, मज़ा आता है। मैं दिल से बताऊँ यार, मैं वीडियो इसलिए बनाता हूँ, मज़ा आता है आपसे बात करने में, है ना। स्पेशली जब आप कमेंट करते हो ना, वो तो मैं देख के ही खुश हो जाता हूँ कि अरे वाह, चाहे वो क्वेश्चन हो, चाहे वो एक you know कि आप कभी कभी देते हो ना कि भाई ऐसे ही लगे रहो यार, अच्छा करा कर रहे हो, तो चाहे वो मोटिवेशन। वैल्यू रिसर्च में बात करेंगे फाइव आउट ऑफ फाइव रेटिंग मिली है और मिड कैप कैटेगरी में बात करेंगे तो टू स्टार रेटिंग है। पुनीत पाल एंड अनिरुद्ध नाहा जी बहुत बेहतरीन फंड मैनेजर हैं, डेफिनेटली आप क्वालिफिकेशन बगल में देख सकते हैं इनकी। इसी के साथ साथ मैं कुछ और चीज़ों की यहाँ पर बात करूँगा। यहाँ पर अगर मैं कुछ और चीज़ों की यहाँ पर बात करूँ आपके सामने तो वेरी हाई रिस्क रहता है, क्योंकि mutual fund is subject to market risk and read all scheme से रिलेटेड और documents very carefully. PGIM India mid cap opportunity fund direct growth की यहाँ पर चर्चा चल रही है। यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़ का एसेट साइज है, पॉइंट फोर फोर परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। इसीलिए मैंने इस फंड को दोबारा लाना चाहा कि जो एक्स का एक्सपेंस रेशियो है ना मेरे भाइयों, बहुत कम है, बहुत कम है यार मिड कैप कैटेगरी में। ये मान के चलो यार पॉइंट टू जीरो परसेंट, बीस पैसे का भी अगर आप परसेंट के हिसाब से बचा लेते हो ना, पाँच से दस लाख का काम आपका हो जाता है वैसे भी पच्चीस से तीस सालों में। कैश होल्ड की बात करेंगे, पॉइंट फोर टू परसेंट का कैश होल्ड करके चलते हैं। इन्होंने जो बेंचमार्क सेलेक्ट किया है, निफ्टी मिड कैप एक सौ पचास टोटल रिटर्न इंडेक्स को सेलेक्ट किया है। निफ्टी मिड कैप एक सौ पचास के अंदर कौन कौन से शेयर थे नीचे चर्चा करेंगे। ग्रोथ प्लान है और पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से अगर आपने नब्बे दिन के अंदर इस फंड से बाहर निकलने की कोशिश करोगे तो आधे परसेंट के हिसाब से आपसे एग्जिट लोड ले लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, दे देंगे आराम से, बस मज़ा आना चाहिए रिटर्न के तौर पे, है ना। Financial capital goods services consumer discretionary material और कुछ अदर सेक्टर हैं जहाँ पर आपका पैसा फंसा रहता है। अदर सेक्टर में बात करूँगा तो हेल्थ केयर लिया है, ऑटोमोबाइल लिया है, कंज्यूमर स्टेपल्स लिया है, केमिकल, देखो केमिकल और टेक्सटाइल ये दो एक ऐसे सेक्टर है ना दो हज़ार तेईस में कमाल कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आपकी नज़र इंडिविजुअली स्टॉक के तौर पर भी होनी चाहिए, साथ ही साथ उन म्यूचुअल फंड पे भी होनी चाहिए जहाँ पर केमिकल और टेक्सटाइल में ज़्यादा फंड फंसा फंसा हुआ है, क्योंकि अगर वो जो इंडिविजुअल स्टॉक भागेंगे तो डेफिनेटली आपका सेक्टर भी भागेगा। जब सेक्टर भागे तो जब सेक्टर भागेगा तो जिस म्यूचुअल फंड में आपने पैसा लगा रखा है जो कि आपका कम रिटर्न दिखा रहा होगा तो डेफिनेटली वो फंड भी भागेगा, ठीक है। कंस्ट्रक्शन और एनर्जी सेक्टर में आपका पैसा लगा हुआ है, जिसमें से कमिंस इंडिया बहुत अच्छा शेयर है, बहुत अच्छा शेयर है। H D F C bank, देखिए इससे पहले मैंने वीडियो लाया हुआ वहाँ पर आपको बताया कि H D F C bank पर आपकी नज़र होनी चाहिए इंडिविजुअली इंडिविजुअली स्टॉक के तौर पर भी, क्योंकि H D F C bank एक ऐसा बैंक है जो आज स्ट्रगल कर रहा है। डेफिनेटली अगर आने वाले समय में कुछ चमत्कार दिखाया तो बहुत कुछ बड़ा कर सकता है, बहुत आगे रिटर्न दे सकता है H D F C bank. Bata India, Federal Bank और कुछ अदर स्टॉक्स। मेरे मित्र इसी के साथ साथ मैं बताना चाहूँगा आपसे कि जो ये स्टॉक्स की मैं चर्चा कर रहा हूँ, अगर इसके आधे स्टॉक आपके इंडिविजुअली पोर्टफोलियो में हैं, जो भी जहाँ भी आपका अकाउंट हो, जीरोधा हो, मोतीलाल ओसवाल हो, कहीं भी आपका अकाउंट हो, अगर इसके आधे स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है तो डेफिनेटली आप इस इस म्यूचुअल फंड को अवॉइड कर देना, किसी और म्यूचुअल फंड पे जाना, क्योंकि क्या फ़ायदा, अगर मार्केट बढ़ेगा तो आपका दोनों चीज़ बढ़ेगा, लेकिन अगर मार्केट गिरेगा तो देखो रिस्क को कहीं ना कहीं कम करना होता है। अगर मार्केट गिरेगा तो आपका जो पोर्टफोलियो वो भी गिरेगा और कहीं ना कहीं ये म्यूचुअल फंड भी गिरेगा, तो क्या फ़ायदा होगा इससे। इसी वजह से मैं बोलता हूँ H D F C bank, Bata India, Federal Bank, Kajaria ceramic, Timken India, S K F India. देखो मेरे मित्र, मैं आपसे एक चीज़ और कहना चाहूँगा यहाँ से, चलिए स्टॉक की बात कर लेते हैं यहाँ पर पहले। S K F India, Varun beverages, Aditya Birla fashion, Jubilant food, Dalmia Bharat, Persistent systems, Max health care, Radico Khaitan, Alkem lab, Crompton Greaves, Container Corporation, Bosch, Oberoi Realty, Navin Fluorine, Laurus Lab, ICICI Bank, ABB India, Cholamandalam, Ashok Leyland, Mahindra and Mahindra, TVS Motor, Indian Hotels, Gujarat Gas, Voltas, FIL India, Sagar Cement, Axis Bank, Housing Development Finance Corporation, Graphite India. ये ग्रेफाइट इंडिया यहाँ पर है ना, मैं आपसे कहना चाहूँगा एक शेयर और है ग्रेविटा इंडिया, आपकी नज़र उस पर होनी चाहिए क्योंकि वो शेयर हो सकता है 2023 में डबल हो जाए। उसका वीडियो आज रात आपको साढ़े आठ बजे मिलेगा, देख लीजिएगा। Tata Chemicals, Max Financial Services, Kolte Patil, Bharat Rasayan, Credit Access, India Glycols, Stovekraft, Canara Bank, Escorts Kubota, Green Ply and Reserve Bank of India. ये सिक्योरिटी बेसिस सिक्योरिटी की वजह से इन्होंने लिया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर, एम्फेसिस, ग्लैंड फार्मा। ठीक है, तो ये कुछ स्टॉक्स हो गए जहाँ पर मैंने आपसे चर्चा करी। मेरे मित्र, इसी के साथ साथ मैं कुछ और चीज़ें आपसे कहना चाहूँगा। नंबर एक चीज़ कि देखिए, हर रोज़ अगर आप केवल 1.5 की स्पीड कर लो या 2 की भी स्पीड आप करके ये वीडियो देख लो, 10 मिनट का वीडियो बनता है, है ना। अगर आप 1.5 की स्पीड या 2 की स्पीड देखोगे ना तो मुश्किल से वीडियो खत्म हो जाएगा 3 से 4 मिनट। अगर आप पर डे इस वीडियो को 3 से 4 मिनट पर डे दे दोगे इस CKD ग्रुप को, तो क्या मिलेगा आपको? पर डे मैं सेम चीज़ें रिपीट करता हूँ। मैं मेरे मित्र, मैं तब तक उन चीज़ों को रिपीट करूँगा जब तक आपके दिल और दिमाग में वो चीज़ बस नहीं जाती। देखो ऐसा क्या होता है मेरे मित्र, बहुत सारी चीज़ें आप क्या होता है दूसरे से पूछते हो या दूसरों के लिए भड़बड़ाते रहते हो, यार दिल करता है यार ये गिर गया हद है, मतलब यार क्या है म्यूचुअल फंड बकवास है, रिटर्न नहीं आ रहा। एक साल तक अगर आप ये कंटिन्यूसली फॉलो करते हो तो जो भी आपके दिमाग में ये क्वेश्चंस हैं सारे क्वेश्चंस खत्म हो जाएंगे। आप किसी से नहीं पूछोगे how to select best mutual fund, how to invest कैसे करें इक्विटी मार्केट में, sip kaise kare, इन्वेस्टमेंट कैसे करें, ये लमसम क्या है, जो भी बकलोली है सब कहीं ना कहीं आपके दिमाग से दूर हो जाएगी, क्योंकि हर चीज़ मैं आपको इन डेप्थ एनालिसिस बताऊंगा। और साल भर तक अगर ये आप कंटिन्यूटी फॉलो करोगे आप खुद इंडिपेंडेंट हो जाओगे शेयर मार्केट के अंदर। देखो मैंने आपको दिखाया मिड कैप कैटेगरी के कुछ मिड कैप कैटेगरी में और अच्छे फंड्स हैं जहां पर आपकी नज़र होनी चाहिए। Quant mid cap fund direct growth अच्छा रिटर्न दिया है, S B I Magna mid cap direct plan growth, मेरा asset mid cap fund direct growth, ये तीन फंड और ऐसे हैं। देखो मेरे मित्र, जो मैंने टोटल चार फंड की चर्चा करी, मेरा की बात करी यहाँ पर, PGIM India की मैंने बात करी, एस बी I की बात करी यहाँ पर, और मैंने क्वांट की बात करी। देखो चारों फंड अपनी जगह हैं, पर जो आपके पास है वो अलग है। ठीक है, आपको क्या करना चाहिए, दो चार परसेंट के लिए, दो चार परसेंट के लिए इधर उधर भागना नहीं चाहिए। जहाँ पर, जहाँ पर आप हो डेफिनेटली वो फंड आपके पास अच्छा है, बस रिटर्न देख लो कहीं ना कहीं आपके इन्फ्लेशन को बीट करता रहे, सात परसेंट का इन्फ्लेशन, दस परसेंट और रिटर्न आता रहे। मिड कैप कैटेगरी में सोलह से सत्रह परसेंट रिटर्न सी ए जी आर के हिसाब से साल भर मिलता रहे आपको, बहुत है इतना रिटर्न, इसके ज़्यादा कहीं आपको भागने की ज़रूरत रहती नहीं है, है ना। तो भागे नहीं, जो आपके पास है वो अच्छा है। और इसके साथ साथ कमेंट कर दें, मैं जो आपके पास है उसका भी वीडियो लेकर आ जाऊँगा। सात हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है। देखिए मेरा मतलब केवल एक ही है यार इस चैनल, पर्सनली मैं बताऊँ दिल से, जब मैं वीडियो बनाता हूँ, एक्चुअली मेरा चैनल स्टार्ट करने का पर्पज़ ये था, एक्चुअली मुझे मज़ा आती है, एक्चुअली जब भी फाइनेंस की बात आए, आप रात को मेरे से बारह बजे पूछो भाई ये, ये शेयर, मैं चट से खोलने लग जाऊँगा शेयर के बारे में पूरा इन डेप्थ एनालिसिस कि बैलेंस शीट कैसी है, रिटर्न ऑन इक्विटी कैसी है, कैपिटल एम्प्लॉयड कैसा है, ये फंड मैनेजर कैसा है, ये शेयर्स कैसे हैं, सेक्टर कौन सा है, कौन सा सेक्टर डाउन है, कौन सा शेयर डाउन है, एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है, ये mutual fund कैसा है। रात में आप बारह बजे पूछोगे मैं जाके तुरंत, क्योंकि अंदर से आता है ये चीज़ें। तो मेरा मानना है कि अगर मेरे इस नॉलेज के पीछे अगर किसी का भला हो सके तो डेफिनेटली करना चाहिए। और आप कैसे भला इस चैनल का कर सकते हो, केवल सब्सक्राइब बटन पर टिक करके डेफिनेटली करना चाहिए आपको, काफ़ी मोटिवेशन भी मिलता है। और मैं चाहूँगा कि यही वीडियो ऐसा हो फाइनली एक हज़ार सब्सक्राइबर को कंप्लीट कर दे ये वीडियो, और मैं चाहूँगा कि आप ऐसा करें। ये आप चैनल को सब्सक्राइब करके भी कर सकते हैं, आपने अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो चैनल को शेयर करके भी कर सकते हैं, और साथ ही साथ अगर आपने चैनल को शेयर भी किया है तो डेफिनेटली कमेंट करें। मैं सब्सक्राइबर ऑफ द वीक में नाम भी अनाउंस करता हूं तो डेफिनेटली आपका नाम वहां पर होगा। इक्कीस हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है, काफ़ी छोटा सा फंड हाउस है एक। एटी नाइन स्कीम को टोटली मैनेज करते हैं। टॉप टेन के अंदर PGIM India नहीं आता, ये आपको पता होना चाहिए। तो मेरे मित्र आज का वीडियो यहीं पर समाप्ति की तरफ आगे बढ़ रहा है। कुछ डाउट हो, आपकी समस्याएं हो, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। फिर मिलेंगे आपके साथ एक नए कंटेंट के साथ कल सेम टाइम सेम चैनल। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।